आज की क्लास में हम जानने वाले हैं विद्युत चुंबकीय विकिरणों की कणीय प्रकृति के बारे में। तो ये देखते हैं विद्युत चुंबकीय विकिरणों की कणीय प्रकृति क्या होती है। ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए एक बॉडी हमारे पास में यहाँ पे रखी हुई है। यदि इस बॉडी को मैं देखता हूँ तो इस बॉडी पे हमने क्या किया है, एक श्वेत प्रकाश का, एक श्वेत प्रकाश यहाँ पे डाला है। अब श्वेत प्रकाश आपको पता है, श्वेत प्रकाश जो रहेगा वो बहुत सारे रंगों से या फिर बहुत सारे तरंग दैर्ध्य अलग अलग वेव से या फिर अलग अलग विकिरणों से मिलकर बना रहेगा। ठीक है जी। अब जैसे ही मैंने ये इस पे डाला बॉडी पे, तो तीन बातें यहाँ पे हो सकती हैं। पहली कौन सी, या तो हो सकता है कि ये जो बॉडी है वो प्रकाश को ऑब्जर्व कर लें, यानी कुछ तरंग दैर्ध्यों को अपने अंदर समाहित कर लें। ठीक है। दूसरी बात ये हो सकती है कि ये इनको रिफ्लेक्ट कर दे, यह बात आ रही है समझ में, या फिर ये इनको रिफ्लेक्ट कर दे यानी कि वापस कर दे। और तीसरी बात ये हो सकती है कि ये इनको ट्रांसमिट कर दे, यानी कि तीन केसेस यहाँ पे हमारे पास में हैं। पहली बात तो या तो खुद एब्जॉर्ब कर लें, या फिर ये क्या करें, रिफ्लेक्ट कर दे, और तीसरी बात क्या, ये इनको आर पार निकलने दे दे या फिर इनको ये ट्रांसमिट करने दे। ठीक है जी। अब देखिए, जब भी कभी किसी एक, आपने देखा होगा, जब भी किसी लोहे को गर्म करते हैं, ठीक है, तो लोहे पर क्या होता है, एक विशिष्ट रंग हमें दिखाई देता है। अब मान लीजिए लोहा यदि हम गर्म कर रहे हैं तो आपको पता है बहुत बार क्या होगा कि वो लोहा जो रहेगा वो क्या होगा, आ, कभी लाल दिखाई देगा। यदि उसको और ज़्यादा गर्म किया जा रहा है तो वो क्या होगा, वहाँ पे कभी नीला भी आपको दिखाई देता है। ठीक है। और आपने बहुत बार देखा होगा कि तारों का जो तापमान है वो किस तरह से मापा जाता है। तो ये तकनीक आज हम यहाँ पे समझने वाले हैं, उसी के माध्यम से हम क्या समझेंगे यहाँ पे कि तारों का जो तापमान है वो भी मेज़र किया जा सकता है। तो ये देखते हैं, मान लीजिए कोई एक बॉडी है, यदि उस बॉडी को मैं यहाँ पे गर्म करने लगता हूँ, जैसे ही मैंने उसको गर्म किया तो उसमें से क्या होगी, हर तरंग दैर्ध्य का प्रकाश जो रहेगा वो निकलने लग जाएगा। यानी कि इसमें से जितने भी तरंग दैर्ध्य हैं उन सब का प्रकाश इसमें से निकलने लग जाएगा। यानी कि जब भी किसी पिंड को गर्म किया जाता है तो उस पर से सभी तरंग दैर्ध्य के प्रकाश को उत्सर्जित करता है, यानी कि वो क्या करता है, सभी तरंग दैर्ध्य के प्रकाश को उत्सर्जित करने लग जाएगा। अब यदि मैं ग्राफ यहाँ पे देखता हूँ इंटेंसिटी और वेवलेंथ का, तो देखिएगा जितनी कम वेवलेंथ होगी, ये क्या है यहाँ पे एक्स एक्सिस पे मैंने लिया गया है यहाँ पे वेवलेंथ, और यदि हम बात करते हैं इंटेंसिटी की तो वो कहाँ पे लिया हुआ है भाई मेरे वाई एक्सिस पे। तो ध्यान दीजिएगा, जितनी कम वेवलेंथ होगी इंटेंसिटी भी उतनी कम होगी। अब धीरे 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 जैसे जैसे मैं यहाँ पे वेवलेंथ को बढ़ा रहा हूँ तो आपको पता है यहाँ पे क्या हो रहा है भाई मेरे, इंटेंसिटी भी बढ़ती जा रही है।
एक टाइम ऐसा आता है, एक टाइम ऐसा आता है जहाँ पे क्या होगा कि वेवलेंथ और जो इंटेंसिटी है वो क्या हो जाएगी, यहाँ पे जो इंटेंसिटी रहे, रहेगी वो क्या हो जाएगी, यहाँ पे हाईएस्ट हो जाएगी, ठीक है। अब लेकिन अब जैसे ही मैं यहाँ पे वेवलेंथ को बढ़ाते जा रहा हूँ तो अब इस पॉइंट के बाद में, इस पीक पॉइंट के बाद में क्या होगा, इंटेंसिटी क्या होगी भाई मेरे, कम होने लग जाएगी, लेकिन ये कभी भी ज़ीरो नहीं होगी, क्योंकि ये क्या होगी यहाँ पे कभी भी ज़ीरो नहीं होगी, क्योंकि हर तरंग दैर्ध्य का प्रकाश यहाँ से निकलने वाला है, यानी कि ये इंटेंसिटी जो रहेगी वो कभी भी ज़ीरो नहीं होगी, यानी कि ये कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकती, ठीक है जी। आगे बात समझ में। अच्छा जी, यदि हम आगे देखते हैं, जब भी किसी लोहे के पिंड को गर्म किया जाता है तो वो क्या करता है, वहाँ पे एक विशिष्ट रंग प्रदर्शित करेगा, या तो हो सकता है वो लाल करे या हो सकता है वो नीला करे, ज़्यादा ही गर्म कर देते हैं तो, ठीक है जी। तो हमें वहाँ पे जो रंग दिखाई देता है वो कौन सा दिखाई देता है, जो कि सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य वाला जो रंग है वही हमें दिखाई देता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी रंग नहीं निकल रहे हैं, हमारा जो, हमारी जो आइज़ होती है, ह्यूमन आइज़ जो होती है, वो सिर्फ उसी कलर को देख पाती है, वो सिर्फ उसी तरंग दैर्ध्य को देख पाती है जो सबसे अधिकतम होती है, ठीक है जी। तो वही बात लिखी हुई है। यदि हम देखते हैं कि इसका अर्थ यह नहीं है कि विशिष्ट तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश को उत्सर्जित कर रहा है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारी जो आंखें हैं वो सिर्फ उस रंग को देख देख पाती है जो कि अधिकतम तरंग दैर्ध्य के साथ में निकल रहा है। और इसीलिए हम देखते हैं कि तारों पर, तारों पर जो तारों का जो टेम्परेचर है वो हम कैसे मेज़र करते हैं, वो भी इसी तकनीक द्वारा वहाँ पे मेज़र किया जाता है कि वहाँ से कौन से तरंग दैर्ध्य का प्रकाश निकल रहा है, कौन से तरंग दैर्ध्य का जो प्रकाश है वो सबसे ज़्यादा निकल रहा है। अब ऐसा तो है नहीं कि तारों का यदि हमें टेम्परेचर पता करना है तो हम तारों पे जाके बैठेंगे, वहाँ पे थर्मामीटर लगाएंगे, नहीं ना। तारों का जो टेम्परेचर है यानी कि जो तारों का जो तापमान है वो भी इसी तकनीक द्वारा यहाँ पे ज्ञात किया जाता है, ठीक है जी। तो ये थी क्या यहाँ पे विद्युत चुंबकीय विकिरणों की कणीय प्रकृति, ठीक है जी। अगली क्लास में हम जानेंगे कृष्ण का विकिरण क्या होता है, ठीक है जी। तो जुड़े रहिए mission gyan के साथ में, मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।